श्री गणेशाय नमः। माता पिता चरण कमलेभ्यो नमः, परम गुरु देवेभ्यो नमः। प्रिय बंधु, यदि मनुष्य को कुत्ता, सियार या बानर काट खाए या कोई मनुष्य किसी दूसरे मनुष्य को काट खाए तो जिस मनुष्य को काटा गया है, उस मनुष्य को चाहिए कि वह तुरंत ही स्नान करके और अपने आप को शुद्ध कर ले। इसी प्रकार से यदि किसी मनुष्य को बिल्ली काट खाती है या कोई मनुष्य किसी रजस्वला स्त्री का स्पर्श कर लेता है अथवा भोजन करते समय किसी मनुष्य को लघु शंका या दीर्घ शंका हो जाती है तो भी उस मनुष्य को चाहिए कि वह तुरंत स्नान करके अपने आप को शुद्ध करे। इस समय समय का ध्यान ना रखे, चाहे रात्रि का समय हो या दिन का समय हो, कोई भी समय हो, हमें तुरंत स्नान करके और अपने आप को शुद्ध कर लेना चाहिए। यदि अभी तक आपने हमारा चैनल लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया हो तो तुरंत ही बेल आइकन दबा करके चैनल की सदस्यता लें ताकि आपको ऐसे और दूसरे ज्ञानवर्धक वीडियो प्राप्त हो सकें। यदि शरीर पर छिपकली अथवा गिरगिट चढ़ जाए या गिर जाए तो भी मनुष्य को चाहिए कि वह तुरंत स्नान करें। शरीर से कौआ या गीध का स्पर्श हो जाए तो महामृत्युंजय मंत्र का जाप कराना चाहिए। ऐसे ही घर के सामने सियार लोमड़ी आकर के बोलें, यदि घर के ऊपर प्रतिदिन उल्लू आकर के बैठ जाए और आवाज़ करे अथवा घर के सामने कुत्ता या कुतिया आकर के और आवाज़ करें यानी रुदन मचाएँ तो ऐसी स्थिति में भी महामृत्युंजय मंत्र का जाप प्राणी को कराना चाहिए। आज के लिए बस इतना ही। शेष फिर कभी अगले भाग में हम नए विषय के साथ में उपस्थित होंगे। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। धन्यवाद। जय माता जी की जय। परश।